प्रित्वी का जन्म कैसे हुआ? प्रित्वी का जन्म लगभग 4.5 अरब साल पहले हुआ था। वैज्यानिकों के अनुसार हमारा सौर मंडल एक विशाल गैस और धूल के बादल से बना था, जिसे नेबुला कहा जाता है। इस नेबुला में गुरुत्वा कर्शन बल की वजह से एक तेज घूरनन स्पिन उत्पन हुआ, जिससे गैस और धूल एक जगह इकठा होने लगी। जैसे जैसे यह पदार्थ इकठा हुआ, इसका तापमान बढ़ा और सूर्य का निर्मान हुआ। इसके बाद बचे हुए पदार्थों से छोटे-छोटे ठोस पिंड बने, जिन्हें ग्रहाणू या प्लैनेटेसिमल्स कहा जाता है। इन ग्रहाणूओं के आपस में टकराने और मिलते रहने से धीरे-धीरे बड़े पिंड बने। प्रिथवी इन ही ग्रहाणूओं के टकराने और जोड तोड से बने। समय के साथ प्रिथवी ठंडी हुई और इसके चारों ओर एक ठोस परत बने। इस परत ने प्रिथवी का सतह बना दे। और इसके भीतर धीरे-धीरे जीवन के लिए अनुकूल माहौल तयार होने लगा।